हालो दोस्तों टेजपाल सिंग्स भूर्थला तो आज दी ये शेस अत्रमिंट दी वीडियो जी दिया है वो तो अडेस विश्वाश्रू हूर भी पक्का करेगी के डियाईपी डाइट डाल गंभीर को गंभीर भुमारी तो बचया जा सकता है अज दी ये वीडियो उससे वी संजा करन जा रहे हैं एक व्यक्ति जो अपनी कहानी वरे रसेगा कि किमें उससी बिमारी तो नेरी नजाच और डियाईपी डाइट नहीं मिली तो दोस्तों तुस्ती पिछले कुछ वीडियो दो देखके भी तो अनों गल समझाई होएगी के गंभीर तो गंभीर बिमारी चाहे हो कैंसर है चाहे हो शूगर है चाहे ब्लड प्रेशर है इवन एड्स वर्गी भी ठीक हो सकती है डी आईपी डाइट नहीं तो जदो एहोजी बमारियां तायाद हो सकता है इस डाइट नहीं तो उसी सोच के देखो कि अगर कोई तंत्रों स्वेक्ति यस डाइट ते इस डाइट कुछ पता नहीं है इदे करके ही लोग जड़े है वह इसकल तो डर्दे है अपा हैल्थ एंच्वरस करवोने हैं कि जेकर कोई इसके समझी बमारी ऑन्राली समझ लग जनती है तो साथा हस्ताला खर्चा जड़ा हो कुल कंपनी उठा लेगी ता असीं अपनी है कि अगर तो सी बमार होगे तो तोड़ा हस्ताला खर्करों कंपनी उठाएगी नेकर तोड़े शरीर ना जो जो भी तुक्स तकलीफ होगी तो अनूही चलनी पहेगी तब मेरा एक हैना है कि अगर तंत्रस व्यक्ती इस डाइट नो अपना लेंदा तो कि पिछले काफी सब्सक्राइब तो कि अगर तंत्रस व्यक्ति इस गरंटी हो जन्दी है कि ऑन वाले समयच उन्हों शूगर ब्लड प्रश्यर जाएं टैंसर वर की प्रुमारी जिड़ी है उस तों बच्या जा सकता है ऑन वाले समयच ए डीएप डाइट तो उन्हों इस गल्दी है शोरस द जा चुकिया है तो आज दी इस वीडियो नो देखन तो बाद वश्वाश हो भी पका हो सकता है इस वीडियो नो पूरा देखो ते इस वीडियो नो जिन्ना वद तो शेयर किता जा सकता है दोस्तों क्योंकि असली खुशी जड़ी है इंसान असी सारे लोग अलग अलग तर यह नोग खुशी जान सोख जान अराम मिलता है तो उस लाल दी खुशी जेदिया हुर किते भी नहीं लब सकती ताँ यह वीडियो इसले शेयर करो तांके किसे व्यक्ति नो तो अड़े रहें कोई लाब हो सके कोई फायदा मिलता के इस वीडियो नो पूरा देखो तांके यूट्यूब चैनल है लाइफ दूट्रग इनूँ सब्सक्राइब कर लो तांके ओन वाली वीडियो जिडिये जिडिये अलग अलग मुद्यां से शेयतना सबंतत विश्यांते होएगी वीडियो दा तो नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए मैं अपना मोबाइल नंबर रू अगर तुसी चौन देख दोस्ता जाहोर लोग कानु रिष्टे रहन मिलना तुसी कुछ लोग कानी गैदरिंग कर सकते हो ते उदा कोई चार्जर नहीं हना फ्री आके असी उत्ते वो ट्रेनिंग जिरी है जाए सारी जानकारिया जिरी है उत्ते आके और लोग कानों दे सकने हैं तो तुसी अस वीडियो नों पूरा देखो इस देखो देखों तो बाद शेयर जिरूर करो तो ड़का नवाज तो लेखे जैनेटिक डिटेक्ट जो बच्पन में हुआ था वो ठीक हो गया हो तो ये छोटी बात नहीं किसी भी किसी भी आंगल से हैं इस इंसिनेटली मैं आज परी बार बिल रहा हुआ है तो इसका मतलब यह कि मैंने इनको ठीक नहीं किया इनोने खुद को ठीक किया परेले बाद पर यह क्लियर होती है और व हमेन है और और उसको में आब अगे आपको दिखाता हूँ मैने उसको ज tenho में पबिस्च कराय बहुत ज़र करें जूनर का झो पबिस्च रिशर्च क Albanय ए मेरा वह के सटेडीए心 केपर वह पेपर भी आप मेरे साइट में या उस जानल साइट में दिख सकते हैं लेकिन आप सभी का नमस्कार, मेरा नाम सुरेश्च चंशर्मा है, मैं अजमे राजस्तान में रहता हूँ, रपी असी राजस्तान पॉब्लीक सर्विस कमिशन में, मैं डिप्टी सेक्रेटरी था, रिटायर हो गया पिछले साल, अभी मैं 61 साल का हूँ, पिछले साल मुझे सांस लेने में बहुत ज़्यादा तखली हुई, तो मेरे बेटे ने मुझे डॉक्टर को दिखाया, डॉक्टर ने जब मेरा सेचुरेटेट अक्सिजन चेक किया, वो उस समय मेरा 75 आ रहा था, तो उन्होंने इमिजएट का मुझे होस्पिटलाइज होने के लिए, हमारे पास कोई ओप्शन नहीं था, होस्पिटल ले गए मुझे, पहले तो अजमेर का बड़ा फेमस होस्पिटाल है, मित्ल होस्पिटल, वहाँ दिखाया, उन्होंने मुझे आर्टिफिशल ऑक्सिजन इनहेल की, और मेरे टेस्ट हुए, इको कार्डियोग्राफी, और भी कही सारे दस्बी सरे की टेस्ट, बाद में मैं जेलन होस्पिटल में एड्मिट हुआ, और वहाँ भी कंटिन्यूरसली 24 गंटे ऑक्सिजन पर ही रहना पड़ता था मुझे, उसके बाद में डॉक्टर ने कहा, देर इस नो अप्शन, ये 15 दिन से ज़्यादा नहीं जी पाएंगे, क्योंकि इनका हार्ट में छेद है, ASD, हार्ट में छेद है और वो इस स्टेज पर है कि ओप्रेशन उने लायक नहीं है, तो काफी परिशान हो गया में, मेरे बेटे ने वो सारी मेडिकल रिपोर्ट्स, एमदाबाद के बड़े होस्पिटल में चेक करने के लिए बेजी, वहाँ खुद गए, तो उन्होंने का, भई, इसका सर्जरी ही एक मातर इलाज है, और चूँकि ये केस बड़ा क्रिटिकल है, अब सर्जरी भी नहीं हो सकती, अब तो इनको बस होस्पिटल ले जाओ, वहाँ 24 और ऑउक्सिजन पर रखेंगे, और जितना समय निकल सकता है, निकल जाएगा, उसके बाद में मेरे बेटे ने, डॉक्टर भिजूब राज चौदरी सर से बात की, उन्होंने मेरे सारे मेडिकल रिपोर्ट्स दे की, फाइल दे की, फिर उन्होंने मेरे को कहा की, जो एक डाइट चार्ट है, वो सर्जेस्ट किया, मेरे पास और कोई उप्षिन था नहीं, सर्जेरी, डॉक्टर, काइडियो, थोरेसिक सर्जन ही करने से मना कर रहे हैं, और मैं कराना भी नहीं चाहता था, डॉक्टर एक ही बात बोल रहें, नाइंटी नाइन परसेंट रिस्की मामला उप्रेशन का, और, फिर मेरे पास और कोई उप्षिन था नहीं, तो मैंने वो डाइट चार्ट ही लेना शुरूर किया, चमतकारिक रूप से मेरे को ठीक होना में महसूस किया, करीब साथ दिन बात तो मैं होस्पिटल से रिलीज हो गया, और रिलीज होने के बाद ये डाइट चार्ट कंटिनियूसली लेता रहा, सुबह, जूस और, जैसा जैसा डॉक साफ ने सुज़ेश किया, उस चार्ट को फॉलोग करता रहा, और लगबग दो महिने, तीन महिने में छुट्यों बर रहा, कंटिनियूसली चार्ट को लिया, उसमें मेरे सभी घरवालों का मुझे सहयोग था, कि टाइम पर मुझे जूश देना और सैलिज देना, और जो भी चीज उन्होंने सजेश्ट किये, वो देना, वो लेते लेते मेरे को ऑक्सिजन लेने की जो जरूरत काम हुई, क्योंकि होस्पिलिज से रिलीज होते ही, घर पे मेरे पास ऑक्सिजन सिलिंडर थे, और कंटिनियूसली बदो एक बड़ा सिलिंडर है, जो 17 गंटे ही काम करता था, तो हर दूसरे तीसे दिन एक बड़ा सिलिंडर था, फिर दिरे दिरे मेरा ऑक्सिजन लेना कम हुआ, और करीबन एक मेने के अंदर अंदर तो, मुझे ऑक्सिजन लेने की जरूत ही नहीं रही, उसके बाद मैं पहले यह सा महरी आलत थी, कि दस कदम में चलता हूँ, साथ पूल जाती थी, सीडिया चड़ना तो बहुत मुश्किल था मेरे लिए, लेकिन अभी हम राजस्तान से फ्लाई करके आये हैं, आई जियाई एरपोर्ट से मेट्रो में लगवग पासाथ किलोमेटर पैदल भी चले होंगे, कई जिएगे सीडिया भी हाई होगी, मैं इजीली चड़ जाता हूँ, आज मैंने नोकरी से रिटायर होने के बाद, वापस मैंने जॉब भी जोइन कर रखा है, और ये डाइट चार्ट कंटिन्यूसली मैं फोलो कर रहा हूँ, थैंक्स दॉक्तर विशुरवाब चार्टरी और आप सभी जादर,